हेलो everyone, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो आज इस वीडियो में हम ge Hindi 3rd semester के previousyearquestions देखने वाले हैं। तो जैसा कि आपको पता ही है, आपका hindi का एग्ज़ाम काफ़ी करीब आ गया है। तो आज हम जानेंगे कि कौन-कौन से प्रीवियस ईयर में ऐसे क्वेश्चंस आए हैं जो इस बार भी आपसे पूछे जा सकते हैं एग्ज़ाम में, ताकि आपकी हेल्प हो एग्ज़ाम में, आप अच्छी प्रिपरेशन कर पाए, अच्छे से अपने एग्ज़ाम को अटैम्प्ट कर पाएँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आपसे कहना चाहूँगी, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारी हर वीडियो की अपडेट आपको टाइमली मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ये जो आपका एग्ज़ाम है hindi का, ge Hindi, hindi भाषा, hindi गद्य का उद्भव और विकास, इसमें आपने सिलेबस तो आई होप देख लिया होगा। तो उसके अकॉर्डिंग किस तरीके के क्वेश्चंस आपके आ सकते हैं वो हम जानेंगे, जो कि प्रीवियस ईयर में भी काफ़ी बार पूछे गए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पर आपको क्वेश्चन दिखाई देगा होगा, hindi कहानी की विकास यात्रा को स्पष्ट कीजिए। तो इसमें क्या कहा गया है कि hindi में जो कहानी है, कहानी आपको पता ही है hindi गद्य की एक विधा है, ठीक है। तो hindi कहानी की विकास यात्रा को स्पष्ट करना है, बताना है। तो जैसा हमने सुबह भी एक वीडियो बनाई थी जिसमें हमने hindi कहानी के ऊपर एक्सप्लेन किया था सारा, तो आप इसमें वो सारा अगर लिख देंगे तो आपको अच्छे मार्क्स मिल जाएंगे। तो इस तरीके का एक क्वेश्चन ज़रूर आएगा, या तो hindi कहानी के ऊपर आ सकता है, या hindi एकांकी, या फिर रेखा चित्र के ऊपर भी आ सकता है, संस्मरण के ऊपर, व्यंग्य के ऊपर भी पूछा जा सकता है कि hindi व्यंग्य की विकास यात्रा को स्पष्ट कीजिए, ठीक है। तो आप सारी चीज़ें प्रिपेयर कर लीजिएगा, ठीक है, सारे टॉपिक्स, सारे नहीं तो आप एक दो टॉपिक तो प्रिपेयर करके ही चलिएगा, ठीक है। एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरीके का क्वेश्चन अगर आएगा तो ऑप्शन भी आएगा साथ में, तो आपके ऑप्शन में जो क्वेश्चन होगा उसमें आप देख लीजिएगा कोई एक करना होगा आपको, ठीक है। तो इसलिए मैं आपको बोलना चाहूँगी कि आप दो तीन टॉपिक तो प्रिपेयर कर ही लीजिएगा, या तो आप कहानी, रेखा चित्र एंड संस्मरण प्रिपेयर कर लीजिएगा, या फिर संस्मरण, व्यंग्य और कहानी, ठीक है, या फिर निबंध भी कर सकते हैं। तो दो तीन टॉपिक अगर आप प्रिपेयर करके चलेंगे अच्छे से तो आपका वो इनफ है, ठीक है। मलबे का मालिक कहानी की संवेदना को स्पष्ट कीजिए। मूल संवेदना या फिर प्रतिपाद्य पूछा जाए या फिर सारांश पूछा जाए, तीनों में आपको उसका समराइज करके ही लिखना होगा, समरी ही लिखनी होगी, मतलब कि सारांश ही लिखना होगा, ठीक है। मतलब सेम है, बस शब्द अलग-अलग यूज़ हो सकते हैं, जैसे प्रतिपाद्य लिखा हो सकता है या फिर मूल संवेदना भी लिखा हो सकता है। जैसे इस क्वेश्चन में दिखाई देगा होगा आपको, मलबे का मालिक कहानी की संवेदना को स्पष्ट कीजिए, तो इसमें आपको मूल संवेदना ही लिखनी होगी, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर देखिए, मेरे राम का मुकुट भीग रहा है निबंध का सारांश लिखिए। तो जो आपके निबंध दिए हुए हैं दो आपके सिलेबस में, उन दोनों निबंधों में से आप कोई एक निबंध भी अगर अच्छे से कर लेंगे तो वो इनफ है, ठीक है। बस वो निबंध आपको इतने अच्छे से आना चाहिए कि आप उस पर पाँच छः पेजेस लिख सकें, ठीक है। एंड उसका सारांश आप ज़रूर कर लीजिएगा क्योंकि एग्ज़ाम में सारांश ही पूछा जाता है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर देखिए, यहाँ पर चरित्र चित्रण के ऊपर भी एक क्वेश्चन आया हुआ है। तो आप के जो एकांकी दी हुई है आपके सिलेबस में, दीपदान एकांकी, उसके जो पात्र हैं उनका चरित्र चित्रण आप अच्छे से कर लीजिएगा, ठीक है। मलबे का मालिक जो कहानी है उसमें भी जो पात्र हैं उनका भी आप चरित्र चित्रण अच्छे से कर लीजिएगा। एंड चरित्र चित्रण आप तभी कर पाएंगे जब आपको वो स्टोरी पता होगी, तो आप स्टोरी भी एक बार पढ़ कर जाइएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। यहाँ पर देखिए, संस्मरण और रेखा चित्र का सामान्य परिचय दीजिए। अब इसमें क्या कहा गया है, सामान्य परिचय देना है। तो जब भी सामान्य परिचय देना होगा तो आप उस पर एक डेढ़ पेज लिख देंगे तो इनफ है, ठीक है। जैसे यहाँ पर देखिए, संस्मरण एंड रेखा चित्र दोनों के बारे में बताना है, ठीक है। तो इसलिए मैं बोल रही हूँ आपको कि दो तीन टॉपिक तो आप अच्छे से करके ही जाइएगा यूनिट वन में से, ठीक है, क्योंकि दो चीज़ों को साथ में भी पूछा जा सकता है। जैसे यहाँ पर संस्मरण एंड रेखा चित्र का सामान्य परिचय देना है, इसमें आप इन दोनों के बीच में डिफरेंस भी बता सकते हैं कि संस्मरण एंड रेखा चित्र के बीच में क्या डिफरेंस होता है, क्या इनकी विशेषताएं हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, नमक का दरोगा कहानी यथार्थ से आदर्श की यात्रा है, मूल्यांकन कीजिए। तो इस तरीके के भी क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आ सकते हैं जिसमें आपको अपने माइंड का, अपने इंटेलेक्ट का यूज़ करके आंसर देना होगा, ठीक है। तो ये भी, इसके लिए भी आपको स्टोरी अच्छे से आनी चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पर यथार्थ से आदर्श की यात्रा है, इसका मतलब क्या आपको पता ही है, कहानी में मुंशी वंशीधर जो एक पात्र है वो क्या करता है, अपने आदर्शों पर अडिग रहता है एंड उसको रिश्वत ऑफर की जाती है, फिर भी वो रिश्वत नहीं लेता है, ठीक है। एंड अपनी ईमानदारी पर बना रहता है, भले ही उसकी नौकरी भी चली जाती है लेकिन फिर भी वो ईमानदारी नहीं छोड़ता। तो आप ये एग्जाम्पल इसमें दे सकते हैं, ठीक है। निबंध का प्रतिपाद्य ज़रूर आ सकता है, प्रतिपाद्य या सारांश, तो उसके लिए भी आप अच्छे से प्रिपेयर रहिएगा क्योंकि आपके सिलेबस में निबंध भी दिए हुए हैं दो, भाव तथा मनोविकार निबंध है, वो भी आप अच्छे से करके जा सकते हैं, ठीक है।
अब यहाँ पर देखिए, निबंध के उद्भव तथा विकास पर प्रकाश डालिए। अब यहाँ पर क्वेश्चन के शब्द बदल दिए गए हैं, लेकिन मतलब वही है, ठीक है। इसमें आपको क्या बताना है, निबंध के उद्भव तथा विकास पर प्रकाश डालना है, मतलब कि निबंध का उद्भव कैसे हुआ, निबंध का मतलब क्या होता है, अर्थ क्या होता है, ठीक है, एंड इसका विकास कैसे हुआ, ये आपको बताना होगा, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए, कहानी की परिभाषा देते हुए उसके विकास को स्पष्ट कीजिए। यहाँ पर भी क्वेश्चन वही है, लेकिन इसमें शब्दों को वही हेर फेर कर दिया शब्दों में कंफ्यूज करने के लिए, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना। यहाँ पर जस्ट क्या करना है, परिभाषा इनकी डेफिनेशन लिखनी है कहानी की, देन आपको ये बताना है कि कहानी का विकास कैसे हुआ, कौन कौन से फेमस कहानीकार हैं, ठीक है। इसके अलावा जैसे आपकी दो कहानियाँ दी हुई है, नमक का दरोगा एंड मलबे का मालिक, इन दोनों कहानियों की तात्विक समीक्षा भी पूछी जा सकती है। जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है, इस कहानी की तात्विक समीक्षा कीजिए, तो तात्विक समीक्षा का मतलब भी वही है कि आपको इसका सारांश बताना है, ठीक है। एंड यहाँ पर देखिए, hindi निबंध के विकास पर प्रकाश डालिए, तो वही है, hindi निबंध के बारे में आपको बताना है कैसे उसका विकास हुआ। तो ये आपके कुछ previous year questions थे इस सब्जेक्ट से रिलेटेड। तो मुझे उम्मीद है वीडियो आपको यूज़फुल लगी। ऐसी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड अपने दोस्तों के पास भी शेयर करें ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। Thank you very much.